असलाम अलेकुम, welcome to poiler.com आज मैं आपको एक poster बनाने की नई technique से कहूंगी एक नई बहुत सारी poster बनाना usually मेरा काम है कि आप लोगों को मैं technique से कहूं poster में use your imagination जितनी जो आपकी limit आपकी limit सिफ आपकी imagination है आप जितना ज़्यादा अपनी imagination उस करेंगे आप मेरी tutorial के लिए different objects different चीज़े लाकर एक नया poster बना सकते हैं आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप totally simple objects है मैं international paper लूँगे से कैसे एक नया poster बना सकते हैं यहाँ पर आप पकड़ें एक rectangle square पकड़ें इसका mid-up off कर दें यहाँ से इसको कोई भी color दे दें red ले लें इसके आप पे points बढ़ा दें ok करते हैं background इसको फिलहाँ remove कर देता हैं यहाँ पर मैं इसको देती हूँ define brush presets मैं इसको देती हूँ square actually मैं बस पहले का भी बनावा है control and new file खोलें यह आगी अब B brush पर press करें BBB यह brush आगे अब जब आप जिती बाद इसको जहां click करेंगी यह इस तरह करके यह करेंगे इस तरह करके हमाई पास यह brush बने यह start हो जाएंगे यह देखें simple हमने लिया यहां पर आप टेक्स्ट आलें title control A same यह color लेने चाहे तो drop shadow okay simple totally एक लाइन में यह poster है it's not a complete poster आप इसको colors दें just by adding आप एक presets को देकर बुरुष को किस्ता बना सकता आपको बुरुष डाउंड लोड करने के बुरुज़ रहती है आप simply कोई भी object लें मैं आप आपको बताती हूं आपको जोड़ कर right your name यह पर जोड़ करती हूं लिखती हूं फात्मानीस कुछ मज़र साफरंट देते हैं signature बना देती हूं signature के ना ना यह मैं लेती हूं small में लिखते हैं फात्मा control A इसका size अब आप increase कर दें इसको मैं जब यहां पर छोड़ूंगी यहां पर यहां पर आप देखें इसको मैं यहां पर rectangle को इसको delete कर देती हूं यह फात्मा लिया हमने इसको मैं edit में define brush फात्मा ok अज़र जाएं बुरश पर करें यह मेरा रते का मैं नहीं लिया बनानी पड़ेगी यह देखें फात्मा अब कोई name कोई shape किसी भी तरह की इसको मैं यहां पर एक bubble लेती हूं बबल को मैं इदर ड्रैग करके दर ड्रॉप कर देती हूं इसके बाद w से में इसको select करूंगी right click layer layer copy यह हो गया इसको वी करके हम इदर ड्रैग इदर ले जाते हैं इक तफाँ मैं इदर ले रहे इसको मैं define brush preset bubble यह हमारा बन गया उसके बाद सब चीज़ों को हटा दें यहां वे मैं जैसी brush प्रेस करूंगी यह हमारे पस bubble ready within seconds आप किसी भी object को लेकर उसको select करें उसको define preset करें वह आपके objects ready हैं और इसके इलावा मैं आप लोगों को हम क्या कर सकते हैं कोई shape लें यहां से यह custom shapes होती हैं मारे पास इसको brush के तोर पर ले लें यहां आप मैं बड़ लेती हैं मैं इसको shift करके करें तो एक बल होगा यह किया यह शेप ले ले ली हमने edit define bulb okay यह जब हम जब brush करेंगे new layer बना लेते हैं यह हमारा bulb ready इसके आप opacity flow कम जादा करें नौमी जिसना brush की होती है यह देखें यह देखें यह देखें control all z करें चोड़ें ने ले बनाते हैं नया पे यह देखें इस तरह करके आप को ही भी design you can use heart किसी भी object को ही आप बरके मैं आपको करके दिकर control all z यहां पर मैं लेती हूं view custom brush में यहां पर मारे पास heart होना तो जाहिए इस हार्ट को लेके यह ड्रॉक करती है यहां पर मैं इस ट्रोक इसके बीच कर देती हैं इसकी यहां से यह इसको जादा कर देते हैं यह देखें ओके इसको मैं यहां पर कर दूंगी इसको डिलीट करें ब्रॉष ने यह रेड़ी इसको इस चीज में पॉब्लम हो रहे है नहीं कौछ इस दिखाते हैं आपको यहां से अब हम करेंगे एफ फाइव बुरश के सेटिंग के लिए यहां पर मैं इसकी स्पेसिंग जादा कर दूंगे यह देखें आपके फाइफ दूबार दबादें वापर जाएगा यह मैं सिर्फ इसको प्रेस करके ड्रैक कर रहे हुँ इस तरह करके आप किसी भी तरह के अब्जेक्ट को एक पोस्टर बना सकते हैं आज इस वाले टुटोरिक लिए बस इतना ही नेक्स में आपको एक लार्ज बहुत बड़ी मैनिपलेशन सिखांगी अल्हाफिस